काजू कतली से चार गुना सस्ती आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और देखने में बिल्कुल काजू कतली जैसी दिखने वाली मूंगफली की कतली। तो मेरे कटिंग करने पे आप समझ सकते हैं कि ये मूंगफली की कतली कितनी ज़्यादा मज़े की बनकर के तैयार हुई है और इस mungphali Katli को बनाने के लिए आपको चाशनी बनाने का झंझट नहीं करना है और तो और इस recipe को बनाने के लिए आपको मावे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फिर भी आप देखिए कितनी ज़्यादा वाइट हमारी मूंगफली की कतली जो है वो बन कर के तैयार हुई है, एकदम सॉफ्ट रहने वाली है जैसे कि काजू कतली होती है। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे, वीडियो को LIKE कीजिएगा, इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी mungphali Katli बनाना। इसके लिए देखिए हमें मूंगफली चाहिए है, ये कच्ची मूंगफली है और हमें यहाँ पर आज जो है दो कप जितनी मूंगफली चाहिए होगी। इससे हमारी लगभग साढ़े सात सौ ग्राम जितनी काजू कतली बन करके तैयार हुई थी। और यहाँ पर हमने दो कप जो मूंगफली है इसको हमें क्या करना है कि सबसे पहले इसके जो बीज मतलब जो दाने ख़राब होना उन्हें हटा लेना है। कई बार मूंगफली में कुछ दाने ख़राब होते हैं जो कि टेस्ट ख़राब कर देंगे, इसीलिए हमें उन दानों को बहुत ही आराम से निकाल देना है। पता चले इतनी मेहनत करें और बीच बीच में अजीब सा टेस्ट आ जाए। तो मेक श्योर कि आप ख़राब दाने बिल्कुल हटा दीजिए। अब क्या करना है, एक कढ़ाई लेना है और इसमें हम इसे रोस्ट करेंगे। देखिए इसी कढ़ाई में पूरी recipe बन करके तैयार हो जाएगी, आपको तीन चार बर्तन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं ये कौन सी कढ़ाई है, तो मैं बता दूं, मतलब ऐसे कोई ऐड नहीं है, लेकिन एक दो बार आप लोग ने कमेंट करके पूछा है कि मैं कौन सी कढ़ाई यूज़ करती हूँ, तो ये वंडर शेफ की कढ़ाई है, आपको ऑनलाइन आराम से मिल जाएगी, मैं भी ऑनलाइन ही खरीदती हूँ। तो ये देखिए हमें इसे रोस्ट कर लेना है और इसका छिलका हम उतार करके इसे चेक कर लेंगे। इसका छिलका आराम से उतर जाना चाहिए। अच्छा, कई बार क्या होता है ना कि एक तो मूंगफली का छिलका उतर जाता है, लेकिन जब आप छीलने बैठते हैं तो वो मूंगफली का जो छिलका है वो अच्छे से उतरता नहीं है। इसीलिए आप कम से कम दो तीन मूंगफली छील करके देख लीजिए कि छिलका आराम से उतर रहा है कि नहीं। और इसके बाद जो है हम इसे इस तरीके से मतलब खो इस तरह से फैला के रख देंगे। और इसके बाद फैला के रखने पे क्या होगा कि ये ठंडी हो जाएगी और जब ये हल्की सी बिल्कुल गर्म हो, बस नाइन्टी परसेंट ये ठंडी हो जाए, दस परसेंट बस ये गर्म हो, तब आप इसे एक कपड़े में डाल के अच्छे से इस तरह से रफ़ कर दीजिए। तो इससे क्या होगा कि ये आराम से रगड़ रगड़ कर इसका जो छिलका है वो उतर जाएगा और इसके बाद इसका जो छिलका है वो हम हटा देंगे और हमारी मूंगफली के दाने तैयार हो जाएंगे। अच्छा होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मूंगफली के जो छिलका है वो हटा लीजिए, बाकी अगर एक आध दो में रहता है तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोशिश कीजिए अपनी तरफ से कि जो छिलका है वो पूरी तरह से हट जाए। इसके बाद देखिए इसका पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाते समय आपको एक से दो बातों का ध्यान रखना होगा। जैसे कि मिक्सी जब हम चलाते हैं ना तो एकदम से नहीं चला देना है। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पीड पे, तेज़ स्पीड पे बहुत देर तक चला देंगे तो मूंगफली जो है अपना तेल छोड़ने लगती है। इसीलिए आप धीरे धीरे करते हुए कम स्पीड पे इसे ग्राइंड कीजिए, मतलब थोड़ा चलाइए फिर बंद कीजिए, थोड़ा चलाइए फिर बंद कीजिए, मिक्स कीजिए फिर थोड़ा चलाइए, बंद कीजिए, मिक्स कीजिए, मतलब मिक्स कीजिए मतलब ऊपर नीचे कीजिए ताकि दाने सारे पिस जाएँ। और फिर इसके बाद देखिए इसे छान लेना है, छानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप इस को स्किप मत कीजिएगा कि बिना छाने ही आप यूज़ कर लें। इसके बाद हमने थोड़ा सा इसमें कार्डमम पाउडर मिलाया है और साथ में हम इसमें ये आधा कप जितना मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बगैर भी आपकी जो mungphali Katli है ना वो सेट हो जाएगी। बट इससे क्या होगा कि थोड़ा सा वाइट सा कलर आ जाएगा, एकदम मतलब ऐसे लगेगा कि हाँ बिल्कुल काजू कतली है। इसीलिए वाइट कलर के लिए मैंने इसको ऐड किया है और थोड़ा सा इसमें ना मावे जैसा थोड़ा सा टेस्ट आ जाता है तो मूंगफली का टेस्ट बिल्कुल पता नहीं चलता है, तो इसी वजह से ऐड किया है। पर अगर नहीं है, त्यौहार के समय बना रहे हैं और इंग्रेडिएंट नहीं है आपके पास मिल्क पाउडर, तो आप मूंगफली और चीनी से भी बना सकते हैं। एक कप मूंग मतलब चीनी ली है, उसमें आधे कप पानी डाल देंगे। देखिए जितनी मूंगफली होगी ना उसका आधा चीनी लेंगे और जितनी चीनी होगी उसका आधा पानी लेना है। ये बेसिक सा एक मेथड है। इसके बाद जो है हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। और जैसे मैंने आपसे कहा था ना चाशनी नहीं बनानी है, तो मैं आपको सच में बता रही हूँ, सिर्फ आपको चीनी को पानी में घोल लेना है। चाशनी ये होती है कि मैं आपसे कहूँ कि एक तार की चाशनी चाहिए, दो तार की चाहिए या फिर बहुत गाढ़ा सिरप चाहिए। हमें सिर्फ चीनी को पानी में घोलना है, इसीलिए मैं आपको छू के दिखाती हूँ, इसका कोई चाशनी नहीं बन रहा है। ये बिल्कुल पतला लिक्विड जो है चीनी पानी का घोल है एक तरह से मैं कहूँ। ये देखिए बिल्कुल पतली घोल है हमारी चीनी पानी की। और इसमें हम ऐड कर देंगे धीरे धीरे हमारा जो ड्राई इंग्रेडिएंट था ना, जो हमने मिक्स किया था मूंगफली और मिल्क पाउडर और कार्डमम पाउडर, तो बस इस मिक्स को हम धीरे धीरे इसमें मिक्स करेंगे। यहाँ पे आप गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रख सकते हैं या फिर इस टाइम पे आप बंद भी कर सकते हैं। अगर आपको बंद करना है तो बंद कर लीजिए। इसके बाद सारे जो इंग्रेडिएंट है ना, मतलब ड्राई इंग्रेडिएंट है, जब एक बार पूरा मिला लीजिएगा इसके बाद गैस को ऑन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप या फिर गैस को फ्लेम को धीमा भी रख सकते हैं। और अब जो है हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है ताकि मैं अच्छे से मिला पाऊँ, कोई लम्स वगैरह नहीं पड़े। और इसे धीरे धीरे जो है मैंने देखिए कम से कम छः से सात बैचेस में मैंने ये जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उसे मिक्स किया है। और अभी देखिए जैसे जैसे इसे मिक्स करते जा रहे हैं ना, ये गाढ़ा होता हुआ आ रहा है। और ये बाकी का हम लास्ट का जो है वो सारा भी इसके अंदर डाल देंगे। और बस इसे अब हम जो है मिक्स कर लेंगे और फिर हम गैस को ऑन कर लेंगे। गैस को ऑन करना है और कब तक ऑन रखना है वो भी मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि क्या आप कैसे चेक करेंगे कि हाँ कब तक इसे गैस को ऑन रखना है। तो पहले हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है और अब हम गैस को ऑन कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ऑन करना है हमें सिर्फ दो मिनट के लिए, धीमी आंच पे दो मिनट तक आपको इसे चलाना है। और जैसे ही आपको ये थोड़ा सा पैन को छोड़ता हुआ नज़र आए और थोड़ा सा कंबाइंड होता हुआ नज़र आए तो समझ लीजिएगा कि ये पक गया है। टू टीस्पून इसमें आप घी या फिर ऑयल, रिफाइंड ऑयल, कोई भी फ्लेवर लेस ऑयल डाल सकते हैं। देसी घी ही डाल दीजिए, दो छोटे चम्मच, बस उससे ज़्यादा नहीं लगेगा ताकि ये थोड़ा सा पैन को छोड़ दे। और बस इस तरीके से जो है ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा कंबाइंड होने लगा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे।
अभी क्योंकि कढ़ाई हमारी बहुत ज़्यादा गर्म है ना तो इसी कढ़ाई में हम इसे चलाते रहेंगे जब तक कि ये कंबाइंड नहीं होने लगता है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से अब ये कंबाइंड होने लगा है। बस इसी तरीके का आपको मिक्सचर चाहिए है। थोड़ा सा और कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर इस इतना रहेगा ना तो जो हमारी कतली है थोड़ी सॉफ्ट बन करके तैयार होती है, बहुत अच्छी लगती है। तो अब आपको कोई भी बटर पेपर ले लेना है, उसको ग्रीस कर लेना है। अगर बटर पेपर नहीं है तो कोई प्लास्टिक के सीट ले लीजिए। प्लास्टिक की सीट मतलब जैसे हम लोग जिसमें पापड़ वगैरह बनाते हैं ना, वो वाला अगर आपके पास प्लास्टिक की सीट हो या फिर कोई भी सादा कागज़ लेके उसमें ऑयल लगा लीजिए या फिर आप किचन का जो स्लैब होता है उसको साफ़ करके उस पर बेल लीजिए। और ये देखिए हमने इसको बेल लिया है और बेलने के बाद जो है मैं इसे छोड़ दूँगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अब जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलती हूँ कि मैं ना रात को रेसिपीज़ बनाती हूँ तो मैंने रात को ये बनाई थी तो उसके बाद मैंने इसको छोड़ दिया था इसी तरीके से ढक करके और फिर मैंने सुबह इसकी कटिंग की है तो इसको बहुत अच्छे से टाइम मिल गया था और बहुत अच्छी सेट हो गई थी। वैसे इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आप इसे एक से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे तो अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। पर क्योंकि फिर रात को बहुत रात हो जाती है ना तो फिर मैं छोड़ देती हूँ। और ये देखिए अब हम इसमें जो है लगा दे रहे हैं ये सिल्वर वर्क और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो लगा लीजिए, इससे बिल्कुल लुक आ जाता है काजू कतली वाला, और अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। बहुत से लोग ये भी पूछते हैं कि ये कहाँ पे मिलेगा, तो ये ना आपको किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पे मिल जाएगा, लेकिन नॉर्मली वहाँ मिलेगा जहाँ पे तीन चार मतलब उस इलाके में कोई ग्रॉसरी स्टोर हो जहाँ पे तीन चार मिठाइयों की दुकानें हों। तो वहाँ के आसपास की जो दुकानें होती हैं ना, वो मिठाइयों का बहुत सारा सामान रखती हैं, तो वहाँ पे आपको आराम से मिल जाएगा। पर अगर आप कोई ऐसे इलाके में जाके कोई ग्रॉसरी स्टोर में पूछेंगे जहाँ पे आसपास कोई मिठाई की दुकान दूरों दूर तक नहीं होगी, तो हो सकता है वहाँ पे आपको ना मिले। बाकी ऑनलाइन भी अवेलेबल है, आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं। और ये देखिए सॉफ्ट सी बन करके तैयार है, आराम से एक महीने तक स्टोर कीजिए।